Hey everyone, how you all. So कैसे हो आप लोग? सो जिस बुक की हम बात कर रहे हैं उस बुक का नाम है It starts with us और ये बुक लिखी है Colleen Hoover ने। सो लास्ट वीडियो में देखी थी वीडियो नंबर 32। अब यहाँ से शुरुआत होती है वीडियो नंबर 33 की और यह है बुक में चैप्टर नंबर 31 और इस चैप्टर का नाम है एटलस। सो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो वीडियो देखते तो हैं बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। उनसे रिक्वेस्ट है वो चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और जो लोग हमें मॉनेटरी सपोर्ट करना चाहते हैं, स्क्रीन पे आप जो ये क्यू आर कोड देख रहे हो, आप इसको स्कैन करके हमें मॉनेटरी हेल्प भी कर सकते हो या फिर हमारी U P I I D use कर सकते हो जो कि डिस्क्रिप्शन में दी है। इससे हमारी काफ़ी हेल्प होती है। अब जो जॉश और एटलस होते हैं ना, वो जा रहे होते हैं Tim के पास, जो कि होता है जॉश का बाप, और इनकी ना 3 घंटे की ड्राइव होती है बॉस्टन से लेके वेरमोंट तक। और जो जॉश होता है ना, उसने ज़्यादा कुछ बोला नहीं होता, वो बस अपनी किताब पढ़ रहा होता है मांगा। और एटलस को ये लगता है ना कि जितना मैं नर्वस हूँ, अगर ये उतना ही नर्वस है ना जॉश, तो जो भी ये पढ़ रहा है इसको कुछ भी समझने नहीं आने वाला। और जो जॉश था ना, वो पिछले 5 मिनट से बस एक ही पेज पढ़ रहा था और देखने में तो ऐसा लग रहा था ना कि भाई कोई बैटल हो रही हो, वो वैसा सीन है, लेकिन जो वो एटलस देख पा रहा था ना, वो ये था कि भाई किसी औरत की ना क्लीवेज दिखाई दे रही है। अब जो एटलस है ना, वो पूछता है जॉश से, क्या मांगा पढ़ना ठीक है 12 साल के बच्चे के लिए? अब जो जॉश होता है ना, वो क्या करता है, थोड़ी सी ना किताब को ऊपर कर लेता है ताकि एटलस बस कवर ही देख पाए। कहता है ना हाँ। और जैसे जॉश ने बोला था ना, एटलस को तुरंत पता चल गया था कि ये झूठ बोल रहा है। और एटलस मन में सोचता है ना कि अगर मेरे साथ ये रहेगा तो मैं ना बहुत ईजिली पता लगा लूँगा कि ये सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है, क्योंकि ये बहुत ही ख़राब झूठ बोलता है। और अगर ये मेरे साथ रहेगा तो मैं इसको ना कुछ हेल्प बुक्स ला के दूंगा ताकि इसकी ज़िंदगी अच्छी हो सके। मैं कुछ इसको बुक्स ला के दूंगा इसके बुक शेल्फ में जिसमें ग्राफिक्स होंगी, जो भी ये बुक कहेगा। और कुछ बुक्स ना मैं अपने लिए भी लेके आऊँगा ताकि मेरे लिए भी मैं एक अच्छा गार्जियन बन सकूँ, जैसे कि Untamed, Man Enough, the Subtle Art of Not Giving a Fuck, Hack. और वो ये सोचता है ना कि मैं इसको वो भी किताबें ला के दूंगा जो भी दुनिया की सबसे अच्छी अच्छी रिलीजन की किताबें हैं, ताकि मैं भी कुछ सीख सकूँ और ये भी इसको भी हेल्प हो। स्पेशली आज के बाद ना, जैसे जॉश को लग रहा था कि हो सकता है वन वे ट्रिप हो, मैं जाऊँगा और अपने पापा के साथ रहने लगूँगा। लेकिन कहीं ना कहीं एटलस के दिल में ये था ना कि ये लोग वापस बॉस्टन ज़रूर आएंगे और जो जॉश है ना वो मेरे साथ ही वापस आएगा। कहीं ऐसा ना हो कि बस ये रोता हुआ चीखता चिल्लाता हुआ वापस ना आ रहा हो। अब जब इनकी कार जीपीएस में इशारा करती है ना कि ये फाइनली उस स्ट्रीट में पहुंच चुके हैं, जो जॉश है ना उसके हाथ एकदम थोड़े से टाइट हो जाते हैं, कस के बुक पकड़ लेता है मांगा को जो वो पढ़ रहा होता है, और वो ना ऊपर नहीं देखता और उसने ना पिछले 5 मिनट से कुछ पन्ना भी नहीं पलटा होता। और जब वो देखता है ना कि जो Tim का एड्रेस है वो गली के बिल्कुल कोने पे है, तो क्या करता है, पहले उससे थोड़ी पहले अपनी कार लगा लेता है। और जो घर होता है ना वो बिल्कुल पास में ही होता है। जो जॉश होता है ना वो बहुत अच्छे से एकदम स्टोरी पढ़ रहा होता है, ऐसे दिखाता है कि वो पढ़ रहा है। अब जो एटलस है ना वो कहता है हम पहुँच गए। अब जो जॉश है ना वो अपनी किताब फाइनली रखता है, घर की तरफ देखता है और 10 सेकंड तक ना उसको देखते रहता है। और जो जॉश था ना वो सब कुछ अपना बैग में ना सब कुछ पैक करके लेके आया था, सब कुछ जो भी उसका था, नए कपड़े जो एटलस ने उसको खरीदवाए थे, कुछ किताबें, कुछ उसकी और की बाकी काम की चीज़ें, और जो उसकी ज़िप थी ना वो बिल्कुल बंद ही नहीं हो रही थी और सब कुछ ना उसने अपनी गोदी में रख रखा था। और उसको ये लग रहा था ना कि चलो कोई ना कोई तो मुझे एक्सेप्ट कर ही लेगा, माँ ने नहीं करा तो बाप तो कर ही लेगा मुझे एक्सेप्ट। अब जो जॉश है ना वो कहता है कि हम थोड़ी देर यहाँ पे रुक सकते हैं। अब जो एटलस है ना कहता है हाँ श्योर।
और जब वो वहाँ पे रुका होता है ना, वो सब कुछ बंद कर देता है। वो क्या करता है, थोड़ी सी सीट बेल्ट को खोलता है अपनी, थोड़ी खिड़की खोलता है ताकि हवा आए, म्यूज़िक सिस्टम है ना उसको ही बंद कर देता है। और दस मिनट तक ना वो बस वेट कर रहा होता है। उसको ना कहीं ना कहीं उसको हिम्मत चाहिए होती है कि वो वहाँ पे जाए और दरवाज़ा खटखटाए। जब एटलस उस घर को देखता है ना तो घर के बाहर एक वाइट कलर की फोर्ड खड़ी होती है। फिर वो जॉश को देखता है और एटलस को समझ आ जाता है ना कि शायद क्यों ये जॉश इतना नर्वस फील कर रहा है, क्योंकि घर के बाहर कार खड़ी है, इसका मतलब कोई ना कोई घर में ज़रूर है। और शायद ना ये जॉश बेचारा दरवाज़ा खटखटाने से इसलिए डर रहा है कि भाई कोई होगा वहाँ पे। और जो एटलस था ना उसने जॉश से ज़्यादा बात करने की कोशिश नहीं करी थी, क्योंकि उसको पता है कि भाई जो एक उम्मीद होती है ना दिल में कि आपका बाप आपको एक्सेप्ट कर लेगा, वो कैसी होती है। और शायद अभी तक ना वो फैंटेसी में रह रहा हो, एक ऐसे झूठी भ्रम में रह रहा हो कि उसका बाप तो बहुत अच्छा है, जैसे जॉश आएगा उसको गले से लगा लेगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और जब हम बच्चे होते हैं ना तो हमें सबसे ज़्यादा जो उम्मीदें होती हैं वो हमें हमारे परिवार से होती हैं। लेकिन कई साल डिसअपॉइंटमेंट के बाद ना ये चीज़ मैं तो समझ चुका हूँ कि भाई अगर आप किसी परिवार में पैदा होते हो ना तो ज़रूरी नहीं है वही आपका परिवार हो, सिर्फ फैमिली कहने से फैमिली नहीं होती। अब जो जॉश होता है ना वो कहता है क्या मैं जाऊँ और दरवाज़ा खटखटाऊँ, और जॉश ना कहीं ना कहीं डरा हुआ भी होता है। और सच कहूँ जो एटलस था ना वो भी बहुत ज़्यादा डरा हुआ था, उसको भी समझ नहीं आ रहा था कि मैं कैसे जाऊँ, क्योंकि बहुत टाइम हो गया है Tim को मैंने देखा भी नहीं है। और मैं नहीं चाहता कि मैं उसको दोबारा से देखूँ, क्योंकि अगर मैं उसको दोबारा से देखूँगा ना तो जो भी पुराना कुछ हुआ था मुझे सब कुछ वो याद आने लगेगा। और एटलस को ना पता है कि ये जॉश के लिए ना बिल्कुल भी अच्छा जगह नहीं है, लेकिन एटलस ना तब भी ये नहीं चाहता कि भाई वो ऐसा विलन बन जाए कि वो नहीं चाहता कि वो जॉश अपने बाप से मिले, इसलिए उसको ज़्यादा कुछ ना बताता नहीं है। और हो सकता है शायद जो जॉश है उसका बाप उससे कनेक्ट करे, लेकिन सबसे बड़ा डर जो एटलस के मन में ये था ना कि भाई जो जॉश है वो यहाँ पे रहना अगर मान जाए तो, वो यहाँ पे रहने लगे तो, और जो Tim है ना वो दोनों हाथ खोल के जॉश को अपना ले जैसे उसकी मम्मी अपना लेंगी, और फिर वो यहीं पे रहने लगेगा। ये वो चीज़ थी ना जो एटलस बिल्कुल भी नहीं चाहता था। अब जो एटलस है ना वो कहता है तुम चाहो तो मैं तुम्हारे साथ चल सकता हूँ, और ये वो ऐसी चीज़ था ना जो एटलस चाहता नहीं था कि वो करे, लेकिन वो तब भी अपने भाई के लिए चलो कर लेगा। भले ही Tim एक अच्छा आदमी नहीं है लेकिन अपने भाई के लिए तो मैं उसके साथ जा ही सकता हूँ। अब जो जॉश है ना वो कुछ बोलता नहीं है। अब जो एटलस है ना वो अपने फ़ोन को देख रहा होता है ताकि ना जो जॉश है उसको थोड़ी सी हिम्मत मिल जाए और वो सोच ले कि उसको क्या करना है। वो ना आराम से कार में बैठे हुए होते हैं। अब जो जॉश होता है ना, जो एटलस के हाथ पे चोट का निशान होता है ना उसको देखता है, और उसके निशान देख के ना उसको कुछ याद आ रहा होता है। और ये निशान वो होता है ना जब Tim और सटन ने ना उनके साथ वो रहता था और Tim ने उसको मारा था। और जो जॉश है ना उसने कभी उसके बारे में पूछा नहीं था, लेकिन वो वो पूछ ही लेता है, कहता है ना कि ये तुम्हें Tim ने दिया। अब जो एटलस है ना अपने हाथ को देखता है, कहता है हाँ बहुत पुरानी बात है, और हो सकता है शायद वो अपने बेटे को और एक सौतेले बेटे को अलग तरीके से ट्रीट करे। अब जो जॉश है ना वो कहता है इससे क्या फ़र्क पड़ता है, अगर उसने तुम्हें ऐसा ट्रीट करा है तो उसे दोबारा से चांस क्यों मिलना चाहिए। और ये पहली बार था ना जब जॉश ने अपने बाप को हीरो की तरह एडमिट नहीं करा था। अब जो एटलस है ना उसके मन में ये लगता है कि भाई मैं नहीं चाहता कि इन फ्यूचर में ना ये मुझे ब्लेम करे कि भाई मैं तो अपने बाप के पास गया था, तेरी बातों में बहक के मैं नहीं माना। लेकिन जो एटलस है ना वो उसको सच भी बताना चाहता है कि उसका बाप है कैसा, कि उसको दोबारा से चांस मिलना चाहिए भी या नहीं मिलना चाहिए। और Tim डिजर्व करता भी नहीं करता अपने बेटे को उसके साथ रखना। और ना वो कहते हैं कि बहुत ही एक टॉक्सिक बिलीव होता है, जो परिवार होता है ना उनको एक साथ रहना चाहिए because वो एक परिवार है। लेकिन सबसे अच्छी बात एटलस ने ये कही थी ना कि वो उस परिवार से दूर चला गया था, क्योंकि वो अगर आज अपने परिवार से दूर नहीं जाता ना तो वो जिस जगह पे आज है वो वहाँ पे कभी नहीं होता।
और यही चीज़ें उसको जॉश के बारे में सोच के डर भी लगता है कि कहीं ऐसा ना हो कि इसकी ज़िंदगी ख़राब हो जाए अगर ये वापस इन टिम और सटन के पास चला गया तो। अब जो जॉश होता है ना उसको देख रहा होता है, फिर घर को देख रहा होता है, उसकी आंखें ना बड़ी बड़ी होती है। अब जब वो लोग देखते हैं ना जो टिम होता है वो क्या करता है, जो उसका ट्रक होता है ना ट्रक से बाहर निकल रहा होता है, और जो जॉश और एटलस होते हैं ना दोनों बिल्कुल शांति से उसको देख रहे होते हैं। और एटलस को लगता है ना कि तो कितना बूढ़ा और छोटा सा लग रहा है, हो सकता है शायद अब मैं बच्चा ना रहा हूँ। और जब वो अपने ट्रक से बाहर आता है ना तो वो बियर पी रहा होता है कैन से, और इधर उधर झूमता हुआ ना वो क्या करता है बियर को वापस सीट पे फेंक देता है और कुछ ना ढूंढने लगता है। अब जो जॉश है ना वो कहता है मुझे नहीं पता यार मुझे क्या करना चाहिए, क्योंकि ये बारह साल का बच्चा है, इसको क्या ही इतनी समझ होगी। और ये चीज़ ना सुन के एटलस को भी थोड़ा बुरा सा लगता है कि भाई ये बेचारा नर्वस है। और जो जॉश था ना उसकी आंखों से साफ झलक रहा था कि भाई इसको ना सच जानना है और कुछ भी नहीं। और जो एटलस ना वो सोचता है कि हाँ मैं अपने भाई की मदद करूँगा, क्योंकि आज तक कभी भी ना एटलस ने कभी भी टिम के बारे में कुछ गलत नहीं बताया था जॉश को। लेकिन अब एटलस सोचता है ना कि भाई मेरा भाई है जॉश, उसको पता होना चाहिए कि कैसा उसका बाप है, क्योंकि ऐसा भाई ना मैं उसके लिए इतना तो कर ही सकता हूँ, और शायद मेरी जो शांति होगी ना वो बहुत कुछ ज़्यादा बयां करेगी मेरी शब्दों से भी ज़्यादा। अब जो एटलस है वो क्या करता है अपने फ़ोन को साइड में रखता है, क्योंकि वो सोच रहा था कि अब तक चलो मैं फ़ोन चलाऊंगा तो थोड़ा जॉश अपने दिमाग को शांत कर लेगा। अब वो क्या करता है ना फ़ोन साइड में रखता है और उम्मीद करता है कि अब मैं जो अपने भाई को ना सब कुछ सच सच बताऊंगा, क्योंकि बड़े भाई होने के नाते ना ये मेरा फ़र्ज़ बनता है। अब एटलस कहता है ना मुझे नहीं पता अपने पापा के बारे में, मुझे बस उनका नाम पता था और कुछ भी नहीं। सटन ने बताया था कि जब मैं छोटा था ना, जब तुम्हारी एज का था, तो वो मुझे छोड़ के चले गए थे जैसे टिम ने तुम्हें छोड़ा। और मुझे ना ये चीज़ बड़ी परेशान करती थी कि भाई मैं अपने पापा का सिर्फ नाम जानता हूँ और हो सकता है वो मेरे लिए ना बहुत ज़्यादा चिंता करते हो। मैंने ये बहुत बार सोचा ना कि भाई मैं उनके पास चले जाऊँ, क्या पता वो जेल में बंद हो, गलत तरीके के चार्जेस उन पर लगा दिए हों। मुझे ऐसा लगता था ना कि उनके साथ कुछ गड़बड़ी हो गई होगी, शायद हो सकता है वो मुझे ज़िंदगी में ढूंढ रहे हों, क्या पता उनको पता ही ना हो कि मैं एग्जिस्ट भी करता हूँ। और कैसा ऐसा बाप होगा जिसको ये चिंता ही नहीं है कि उसका बेटा है भी इस दुनिया में। अब जो जॉश है ना वो टिम को अभी भी देख रहा होता है, सब कुछ जो सुन रहा होता है ना जो एटलस कह रहा होता है। फिर एटलस कहता है ना जो मेरे पापा थे ना उसने कभी भी एक रुपया नहीं भेजा मेरी माँ को चाइल्ड सपोर्ट के नाम पे, उसने कोई भी एफर्ट्स नहीं दिखाए। और जो मेरा बाप था ना उसने कभी भी ये उम्मीद ही नहीं करी कि भाई मैं एक गूगल सर्च कर लूँ, क्योंकि अगर वो गूगल सर्च करता ना तो उसको ईजिली हम लोग मिल जाते। और हेल तुम एक मात्र बारह साल के हो, तुमने मुझे ढूंढ लिया, और एज अ किड जब तुम मुझे ढूंढ सकते हो तो वो तो एक आदमी था। अब जो जॉश होता है ना वो एटलस को देखने लगता है। अब कहता है ना टिम भी एक आदमी है, वो इतना सक्षम है कि वो तुम्हें ढूंढ सकता था, अगर वो चाहता उसको पता है तुम कौन से शहर में रह सकते हो, लेकिन उसने कोई भी एफर्ट नहीं डाले। उसको तुम्हारा नाम भी पता था, उसको सब कुछ पता था, और उसको ये भी पता था कि तुम कितने बड़े हो। अब जो जॉश है ना उसकी आंखों में से आंसू आने लगते हैं। एटलस कहता है ना ये सोच के मुझे बड़ा ख़राब सा लगता है कि तुम इस आदमी के बेटे हो और ये तुम्हें अपनी ज़िंदगी में चाहता ही नहीं है, लेकिन तब भी तुम एफर्ट डालो कि तुम्हारी ज़िंदगी में आ जाए। तुम बहुत प्रिविलेज हो जॉश, क्योंकि पता है मैं एग्जिस्ट करता हूँ। अगर मुझे पहले पता होता ना कि मेरा एक छोटा भाई भी है तो मैं तुम्हें पहले ही तुम्हारे साथ आके रह लेता, या मैं पहले ही तुम्हें उस नरक से बाहर ले आता। और जैसे ये कहता है ना जो जॉश होता है उसकी आंखों से ना आंसू गिर रहे होते हैं, और वो ना टिम के घर की तरफ देख रहा होता है, फिर एटलस को देखता है और हाथों से ना अपने आंसू पोंछता है। और एटलस को भी ना कहीं ना कहीं बुरा लग रहा होता है कि बेचारा मेरा भाई रो रहा है, लेकिन उसको ना बहुत ज़्यादा गुस्सा भी आ रहा होता है क्योंकि एटलस ये सब कुछ उससे कहना चाहता था लेकिन फिर भी वो नहीं कह पाया।
जो जॉश था ना उसको पता होना चाहिए था कि इसकी माँ है कैसी, उसका बाप है कैसा, लेकिन बेचारे को आज तक कुछ पता ही नहीं था। वो एक गलत ख्याली दुनिया में जी रहा था। अब उसको ये चीज़ रियलिटी वाकिफ़ हो चुकी है। और जो एटलस की माँ थी ना उसको पता था कि भाई जो एटलस है ना वो एक बहुत अच्छा भाई होगा, शायद इसी वजह से ना वो ये चाहती थी कि ये दोनों कभी मिले ही ना, क्योंकि जो मेरा प्यार है जॉश के लिए वो बहुत ज़्यादा कैपेबल होगा कि जो जॉश है वो उस नरक से निकल जाए। लेकिन जो एटलस था ना वो ये भी चाहता था कि भाई जो मेरा गुस्सा है ना वो जॉश के डिसीजन को बिल्कुल भी इफेक्ट ना करे, कि भाई जो जॉश है वो किसके साथ रहना चाहेगा, माँ के साथ, बाप के साथ या फिर मेरे साथ, क्योंकि अब वो इतना बड़ा हो चुका है ना कि वो सही डिसीजन ले सके, और वो इतना बड़ा हो चुका है कि वो सही बात सुन सके मेरी, जो भी मैं कहना चाहता हूँ, और वो खुद उसी हिसाब से चीज़ों को डिसाइड करे। अब जॉश जब फाइनली एटलस को देखता है तो उसकी आंखों में से आंसू आ रहे होते हैं और उसके दिमाग में ना कई सारे सवाल होते हैं, कई सारे डिसीजन होते हैं जो वो लेना चाहता है। अब जो एटलस है ना वो अपने सर हिला के कहता है, तुम बारह साल के हो जॉश, मैं नहीं चाहता हूँ कि तुम उसको माफ़ करो, लेकिन मैं ये चाहता हूँ तुम एक अच्छा डिसीजन लो। मैं चाहता हूँ बस मैं तुम्हारे साथ सच बोलूँ, क्योंकि अगर तुम चाहते हो ना कि तुम अपने फादर को दूसरा चांस दो तो आई मीन ये तुम्हारी इच्छा होगी, ठीक है, लेकिन मैं तुम्हारे बाप को जानता हूँ कि वो है कैसा। मैं बस अपने चेहरे पे एक झूठी सी स्माइल करूँगा और तुम्हारे साथ वहाँ तक चलूँगा, तुम्हें वहाँ छोड़ के आऊँगा अगर तुम्हें लगता हो कि तुम्हें वहाँ रहना चाहिए। अब जो जॉश होता है ना अपनी शर्ट से अपने आंसू पोंछता है, गहरी सांस लेता है, कहता है ना उनके पास ट्रक है। अब जो एटलस है ना उसको मन में लगता है कि मैं इस बात से समझा नहीं, मैं इतनी ऐसी बात कर रहा हूँ, ये कह रहा है उनके पास ट्रक है। फिर वो ना उस ट्रक को देखता है जो टिम का ट्रक खड़ा होता है, और जॉश कहता है ना अब तक मुझे ये लगता था ना कि जो मेरा बाप है टिम वो बहुत ज़्यादा गरीब है और उसको पता नहीं है कि वो बॉस्टन कैसे आएगा। मुझे ऐसा लगता था ना कि हो सकता है वो फिजिकली ड्राइव ना कर पाते हों, मुझे ऐसा लगता था ना कि उसका उनकी आंखें ख़राब हों, गाड़ी ना चला पाते हों, कुछ और, मुझे नहीं पता, लेकिन उनके पास ट्रक है, उन्होंने कभी कोशिश भी नहीं करी मेरे पास आने की। अब जो एटलस है ना ये चीज़ों को रियलाइज़ कर रहा होता है कि ये कहना क्या चाहता है। फिर जॉश कहता है ना वो मुझे डिज़र्व नहीं करते, है ना। अब जो एटलस है ना वो कहता है उन दोनों में से कोई तुम्हें डिज़र्व नहीं करता, ना ही सटन ना ही टिम। अब जो एटलस है ना वो खिड़की के बाहर बस देख रहा होता है और ना इस बार वो थोड़ा सीधा हो जाता है और कहता है ना तुम्हें पता है जिस होमवर्क को मैं पीछे छूट गया था वो फैमिली ट्री के बारे में। और क्या कहता है ना जॉश सीट बेल्ट लगाने लगता है, कहता है ना उससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका ट्री कितना बड़ा क्यों ना हो, मैंने क्या करा ना दो बेबी छोटे छोटे ना बीज लगा दिए जिसकी कोई भी ब्रांचेज नहीं थी। अब जो जॉश है ना वो कहता है कि चलो अब। अब जो एटलस है ना ये सुनने के बाद हंसने लगता है क्योंकि उसने ना ये एक्सपेक्ट नहीं करा होता कि इतनी सीरियस कन्वर्सेशन चल रही है और जॉश मुझे ये कुछ बताएगा। अब जो एटलस है ना वो कहता है अच्छा दो छोटी छोटी सीड लगा दी तुमने, हाँ, और ये वर्क करेगा। अब जो जॉश है वो कहता है कि मैं उन जो छोटी छोटी सीड्स लगाई है ना उनकी छोटी छोटी ब्रांचेस भी लगा दूंगा, जो ब्रांचेस होंगी तुम्हारी और मेरी, और हम लोग ना अपना खुद का एक ब्रांड न्यू ट्री बनाएंगे, फैमिली ट्री, जो कि हमसे स्टार्ट होगा। अब जो एटलस है ना उसको गर्मी लग रही होती है, वो ना आंखों पे सन ग्लासेस लगा लेता है और कहता है एक फुल न्यू ट्री जो कि हमसे स्टार्ट होगा, मुझे पसंद आया ये आइडिया। अब जो जॉश है ना वो कहता है हाँ, और हम लोग ना बहुत अच्छा करेंगे, हम बिल्कुल भी वैसे नहीं बनेंगे जैसे हमारे माँ बाप हैं। अब जो एटलस है ना कहता है हाँ ये ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा। अब जो एटलस है ना वो समझ गया था कि भाई इसने क्या डिसीजन लिया है और हो सकता है इन फ्यूचर इसका डिसीजन बदले, लेकिन मुझे एक बात की तो गारंटी है, जो जॉश है ना वो कभी अपने माता पिता के पास वापस नहीं जाने वाला, क्योंकि वो दोनों ही बहुत ज़्यादा ख़राब हैं और वो हमेशा मुझे ही चूज़ करेगा। और कहीं ना कहीं जो जॉश था ना वो मुझे मेरी याद दिलाता है, जिस तरीके का मैं था ना एकदम सही डिसीजन लेता था जब मैं बारह साल का था, क्या करना चाहिए मुझे क्या नहीं, जॉश ही मुझे वही याद दिलाता है। अब जो जॉश होता है ना कहता है एटलस, अब जो एटलस ने कहता है हाँ। अब जॉश कहता है ना क्या तुम थोड़ी गाड़ी हल्की कर सकते हो टिम के घर के सामने। अब जो एटलस है ना वो टिम को देखता है, उसके घर को देखता है और उसको ये लगता है ना कि यार कैसी रिक्वेस्ट कर रहा है। फिर जॉश कहता है ना प्लीज़ ना कर दो। अब जो एटलस है ना क्या करता है, खिड़की को थोड़ा नीचे कर देता है। जो जॉश है ना थोड़ा सा आगे झुकता है, पूरी कोशिश करता है जितना वो बाहर निकल सके ना, और टिम को देख रहा होता है वो, और कस के चिल्लाता है एस होल, और चिल्लाने के बाद ना वापस आके सीट पे बैठ जाता है और हंसने लगता है। अब जो एटलस है ना उससे कहता है वो एस होल होता है, वो एक ही शब्द है, अलग अलग नहीं। अब जो जॉश है ना कहता है एस होल ना। अब जो एटलस होता है कहता है थैंक यू, लेकिन अब तुम्हें ये कहना बंद करना चाहिए क्योंकि तुम मात्र अभी बारह साल के हो। तो इस नोट पे होती है ये वीडियो ख़त्म, एंड आई होप सो ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। So thank you and stay connected.